तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब JNU विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सरमिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा उठो देश के वील जवानो तुम सिंग बनकर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसकनहिया के सीने में गार दो महोदे अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की निया प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंगी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाहला करते हुए आतंगबाद और उगरवाज से कभी नहीं निप्टा जा सकता मानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों सीमा पर लड़ा नहीं जाता चर्कों से शालों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे दर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिन चैभर